Besan ke laddoo हर त्यौहार के लिए एकदम परफेक्ट मिठाई होती है और आज इसे मैं बनाने का बहुत ही सिंपल तरीका लेके आई हूँ। नॉर्मल बेसन से आप दानेदार लड्डू कैसे बनाएं, वो भी कम या घी तेल में। बहुत ही ट्रेडिशनल तरीका है, रेसिपी बहुत ही सिंपल तरीके से आप बना सकते हैं। आप इसे ज़रूर मेरे तरीके से ट्राई करें। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक थाली ले लिया है। थाली में हम निकाल लेंगे दो कप बेसन। तो मैं बहुत सही मेजरमेंट से बता रही हूँ फ्रेंड, आप इस तरह बनाएंगे तो आपके काफ़ी टेस्टी बेसन के लड्डू बनकर तैयार होंगे। तो दो कप मैंने बेसन ले लिया था। अब देखिए उसी मेजरमेंट से मैंने एक कप पानी निकाल लिया है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूँथेंगे। तो बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं बनाना है, हमें जैसे मीडियम आटा गूँथते हैं उसी तरह का डो चाहिए। तो देखिए अच्छे से इस तरह गूँथ लीजिए। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप हाथों में हमारे चिपकने लगते हैं। तो इसका एक मैं सीक्रेट तरीका लेके आई हूँ। हाथों को आप अच्छे से धो लीजिए। उससे क्या होता है, जब आप गूँथेंगे आटा या बेसन तो बहुत ही सॉफ्ट तैयार होते हैं। तो देख सकते हैं आप चिपक नहीं रहे बिल्कुल भी। मैंने तेल अभी यूज़ नहीं किया है, फिर भी आसानी से ये हमारा डो अच्छे से सेट हो जाएगा। तो इसी तरह आप गूँथ सकते हैं आसानी से, आप हाथों के धो लीजिएगा। तो अब थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे हम अच्छे से गूँथ लेते हैं। तो देखिए अच्छे से डो तैयार हो गया है। तो अब हम इसे छोटे-छोटे कचौड़ी के शेप में बना लेंगे। तो फ्रेंड आप सोचेंगे कि हम कचौड़ी बना रहे हैं, तो बिल्कुल नहीं, हम बहुत ही नए तरीके से बना रहे हैं और यकीन मानिए काफ़ी दानेदार आपके लड्डू बनकर तैयार होगी। तो आप ये तरीका ज़रूर अपनाइए। तो देखिए इस तरह मैंने बना लिया है। ज़्यादा हमें ना पतला ना ज़्यादा मोटा करना है। तो मीडियम मैंने देखिए इस तरह जैसे पूड़ियाँ बनाते हैं उसी तरह हमें बना लेना है। तो इसी तरह देखिए मैं दोबारा भी आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड। तो छोटा-छोटा बॉल्स लीजिए, उसको कचौड़ी के शेप में, आपको बेलन का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, आप इसी तरह आसानी से बना सकते हैं। तो लीजिए देखिए इस तरह मैंने बनाया है। तो इसी तरह हम सबको तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड इसी तरह हम सबको तैयार करके रख लिए हैं। तो बहुत ही आसानी से बनकर तैयार होता है और यकीन मानिए आपके बहुत ही टेस्टी बेसन के लड्डू बनकर तैयार होंगे। तो चलिए अब यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए पहले से रख दिया था। तेल हमारा जब मीडियम फ्लेम पे गर्म हो जाए उसमें हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसमें डालने के बाद हम एक से दो मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। ये ऑटोमेटिक एक से दो मिनट के बाद अपने आप ऊपर आ जाएगा, तो इसे हम पलट लेंगे। तो देखिए इस तरह हमें पलट लेना है। अलटते पलटते हुए हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से कुक कर लेंगे। तो देखिए इस तरह अच्छे से फटने लगे हैं, तो समझ लीजिए ये तैयार हो गया है। तो अब ब्राउन ज़्यादा नहीं करना है, हमें एक से दो मिनट में अच्छे से हो जाते हैं। एक दो मिनट में अच्छे से ये ब्राउन होने लगेंगे। तो तीन मिनट लगभग पूरा प्रोसेस लगेगा। इसी तरह हम दोबारा भी बना लेते हैं फ्रेंड। तो देख सकते हैं, तो देख रहे हैं इसी तरह नए तरीके से आप आसानी से बना सकते हैं। इसी तरह मैंने सबको बना कर रख लिया है फ्रेंड। तो काफ़ी गोल्डन ब्राउन देखिए अच्छे से हो चुके हैं। इसी तरह मैंने सबको निकाल लिया था। तो अब हमें क्या करना है, ठंडा होने के बाद इसे हम तोड़ लेंगे। तो देखिए इस तरह बारीक बारीक तोड़ लेना है हमें। तोड़ने के बाद इसे हम मिक्सी के ग्राइंड में बारीक पीस लेते हैं। तो एक मिक्सी का जार ले लेंगे हम, उसमें हम बारीक बारीक तोड़ लेते हैं।
तो बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड, आप यकीन मानिए आपके बेसन के लड्डू परफेक्ट बनेंगी। आप इस तरह एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फिर आपको वीडियो कैसा लग रहा हो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हमें भी पता चले कि हमारी वीडियो कैसी लग रही है आपको। तो इसे देखिए अब हम इसे मिक्सी के ग्राइंड में पीस लेते हैं। तो अच्छे से फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गया। तो देख सकते हैं कितने दानेदार हमारे बनाकर तैयार हुए हैं। तो देख सकते हैं आप। तो बहुत ही परफेक्ट तरीका है फ्रेंड, इसी तरह आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे हम निकाल लेंगे। इसमें जो एक्स्ट्रा फ्रेंड्स गांठें हैं इसे हम साइड में निकाल लेंगे, वापस मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लेंगे। इसी तरह देखिए मैंने निकाल लिया है। तो इसी तरह हमें सबको ग्राइंड कर लेना है। तो जो भी एक्स्ट्रा बचे हैं तो सबको फटाफट मैं तोड़ के ग्राइंड कर लेती हूँ। तो बहुत ही सही तरीका है फ्रेंड, जो बिगनर्स है जिसे बनाना नहीं आ पा रहा है, जो समझ नहीं आता है कि बेसन के लड्डू कैसे बनाएं, तो आप ये तरीका अपना कर देखिए, काफ़ी टेस्टी आपके बेसन के लड्डू बनकर तैयार होंगे। इसी तरह देखिए दानेदार आप देख सकते हैं बिना कुछ यूज किए बहुत ही आसानी से आपके दानेदार लड्डू बनकर तैयार होंगे। आप कभी भी बनाएंगे तो हमेशा आपका परफेक्ट बनकर लड्डू तैयार होगा। अब हम दूसरे कढ़ाई रख लेते हैं, उसमें हम डाल देते हैं एक कप चीनी। तो उसी मेजरमेंट से हम इसमें आधा कप पानी यूज़ करेंगे। तो पानी का आप याद रखिएगा फ्रेंड, बहुत ज़्यादा आपको पानी यूज़ नहीं करना है। आधा कप इसमें आप पानी डालिएगा। अगर एक कटोरी आप चीनी ले ले रहे हैं तो आधा कप पानी लीजिएगा। इसे अच्छे से हम बॉईल होने देते हैं। अच्छे से बॉईल होने लगेंगे तो इसी तरह अच्छे से हम मिक्स करते रहेंगे फ्रेंड्स। तो पूरे प्रोसेस में पाँच से छः मिनट में अच्छे से ये चाशनी बनकर तैयार होगी। तो चाशनी किस तरीके का बनाना है फ्रेंड, आप अच्छे से देख लीजिए। तो देख सकते हैं इसी तरह अच्छे से उबाल आने तक इसे हम अच्छे से मिलाते रहेंगे। तो एक तार की चाशनी हमें चाहिए, तो तार की फ्रेंड कैसा बनाना है वो आप देख सकते हैं। तो सही मेजरमेंट से आप बता रही हूँ फ्रेंड, तो वीडियो को स्किप ना करते हुए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ कि हमारी तार की चाशनी बनी है या नहीं। अभी नहीं बनी है फ्रेंड, देखिए अभी चिपचिपा नहीं हो रही है, बहुत ही कम बना है। अभी इसे थोड़ा सा हम और बॉईल कर लेते हैं। तो थोड़ा सा और बॉईल हो गया फ्रेंड। अब मैं प्लेट में निकाल के दिखा रही हूँ तो आपको अच्छे से पता चल पाएगा, हाथों से नहीं दिख रहा है तो। तो देख सकते हैं इस तरह साइड होने लगी है, तो मतलब आपकी चाशनी बनकर तैयार है। तो फिर अब मैं हाथों में लगा लगा के दिखा रही हूँ आपको। तो देख सकते हैं अब चिपचिपा एक तार की चाशनी दिख रही है। तो आप ध्यान से देखिए एक तार की चाशनी उठ रही है। तो समझ लीजिए हमारी चाशनी तैयार है। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर दिए हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप ज़रूर डालिएगा। अब इसमें जो हमने चाशनी बनाया था वो गर्म ही इसमें डाल देना है।
तो डालने के बाद फ्रेंड आप इसे हाथों से यूज़ मत कीजिए, आप कोई भी पलटा पौनी जो भी ले लीजिए। लेने के बाद अच्छे से मिक्स कीजिएगा। चाशनी हमारी गर्म है तो हमारे हाथ जल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए इस तरह मिक्स करते रहिए तो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो आपको बेसन के लड्डू कैसा थोड़ा सा गीला में चाहिए फिर या ड्राई चाहिए, आप उस हिसाब से चाशनी का यूज़ कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नरम बनाया था, उससे भी काफ़ी टेस्टी लगता है। तो आपको ड्राई चाहिए फिर तो थोड़ा चाशनी कम यूज़ कीजिए। तो दे सकते हैं इसी तरह आप अच्छे से इसे बाइंडिंग तैयार कर लीजिए। तो काफ़ी आसानी से आपके बेसन के लड्डू बनकर तैयार होते हैं। तो देख सकते हैं कितने आसानी से ये लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। अब मैं इसे गोल करके दिखा रही हूँ आपको। तो लीजिए देखिए हमारे बेसन के लड्डू तैयार है, बिल्कुल दानेदार। तो देखा आप कोई नहीं बोल सकता कि आपने बेसन के लड्डू इतने आसान तरीके से बना लिया है। इसी तरह हम सबको गोल गोल बना लेते हैं। तो बहुत ही परफेक्ट तरीका है फ्रेंड, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी आपकी रेसिपी बनकर तैयार होगी। इसी तरह हम सबको देखिए बना लेते हैं लड्डू को। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह देखिए हमें सबको राउंड राउंड बना लेना है। तो देख सकते हैं कितने परफेक्ट हमारे बेसन के लड्डू बनकर तैयार हो रहे हैं। इसी तरह हम सबको बना लेते हैं फ्रेंड। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सही तरीके से मैंने बताया है, आप एक बार इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी टेस्टी लगेगा। इसी तरह हम सबको बना लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने सबको बनाकर रेडी कर लिया है। तो देख सकते हैं कितने टेस्टी लग रहे हैं। आप झटपट आसानी से आराम से बना सकते हैं, आपको बिल्कुल कोई भी झंझट की ज़रूरत नहीं लगेगा। हर त्योहारों में बेसन के लड्डू तो ज़्यादातर बनते ही हैं, तो आप इसे घर पर बनाकर देखिए, एंजॉय कीजिए, काफ़ी टेस्टी लगेगा। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा सजा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता लिया था, इसके ऊपर थोड़ा सा मैं गार्निश कर लेती हूँ। तो ये बहुत ही टेस्टी हमारे बेसन के लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। तो आप इस तरह ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, देख सकते हैं कितने टेस्टी लग रहे हैं। तो बहुत ही आसानी से आप घर पर बना सकते हैं, बिल्कुल झंझट नहीं लगेगा। जब भी आपका मन करेगा आप आसानी से इसे बनाइए, फिर इंजॉय कीजिए। और बिल्कुल परफेक्ट तरीका है, यकीन मानिए हंड्रेड परसेंट आपकी बनेगी ही बनेगी। तो इसे मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, देख सकते हैं कितने टेस्टी हमारे बेसन के लड्डू तैयार हैं। तो मैंने आपको बोला था फ्रेंड, अगर आपको थोड़े से ड्राई चाहिए तो आप चाशनी का कम यूज कीजिएगा। तो देखिए हमारे बेसन के लड्डू बनकर तैयार है फ्रेंड, इस तरह बनाइए, एंजॉय कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी, तब तक के लिए बाय फ्रेंड।